गवर्नर रहते हुए केंदर सरकार पर किसानों के मुद्दे पर हमला वर रहे सत्यपाल मलिक जिनको Z-Plus Security मिली थी उन्हें अब Z-Plus Security के बिना रहना होगा ग्री मंत्राले ने Z-Plus Security का कवर सत्यपाल मलिक से वापस ले लिया है आपको बता है सत्यपाल मलिक कश्मीर के गवर्नर थे और कश्मीर के गवर्नर को Z-Plus Security मिलती है एक समय सीमा के लिए अब वो Security सत्यपाल मलिक के पास नहीं रहने वाली है हमारे साथ बात करने के लिए पूर् और रिटायर हुए हैं, उन सब के पास अभी तक सिक्यूरिटी है, मेरी सिक्यूरिटी अलमॉस्ट पूरी तरह हटा ली गई है, जो एक्स क्लास भी दी गई है, उसमें एक टी एसो होगा, वो भी मेरा तीन दिन से नहीं आ रहा है, तो मैं क्या समझो, कि सरकार चाहती है कि इसके अलावा असेंबली मैंने डिजॉल की थी, और मुझे वहाँ जनरल्स ने बताया था, कि आपको पाकिस्तान से भी खत्रा है, यहाँ के टेरिस से भी खत्रा है, और वहाँ की जो कश्मीर की जो एडवाईजरी कमिटी थी, उसने यहाँ लिखा था, जब मेरा तबादल हो रहा था, कि इनको खत्रा है, इनको दिली में मकान दिया जाए और सेक्योरिटी दी जाए। अब वहाँ सब कर दी गया है, अब ह्या समझा हूँ? तो अपने क्या लिखा था आमिशाजी को इस बारे में दो बार लिखा और दोनों बार में ने लिखा कि मुझे थ्रेट इस वेरी वेरी रियल और इसलिए मेरी स्कुरिटी डाउन ग्रेड ना की जाए यह जो लेटर भी आप हा मैं आपको दिखा रहा हूं दोनों की पाउति कि तरफ से आई हुई है ये लेटर जो यह है और only a receiving डी हैemi चाट शेखे सी इस ओड़्स रिट्थिक्ति और फ़म्हंच्ट लटर डाखर फर्स्ट ऑक्टूबर रिगार दिग्यर्टि और सक्यृऩरी तो अब लेकिन अगर मेरे पर कोई अटेम्ट भी मारना तो अलगर अटेम्ट भी हुआ तो वो सारी जम्मेवरी सरकार की होगी और इनको नतीजे भुगतने पढ़ेंगे अब आगे करेंगे क्या आप कैसे रहेंगे आप चुकी राजनीती में हैं इसको आप कैसे देखने आपके साथ अगर वोरास आपके साथ सिखिएटी है, मुरमुस आपके साथ सिखिएटी है, वैद्य साथ सिखिएटी है तो उनके पास सिखिएटी है क्यों नहीं है ? सोचते हैं कि हमारे खिलाफ कोई नहीं बोलेगा, मैं इनके खिलाफ नहीं बोला था, किसानों के पक्ष में बोला था, जो इनको पसंद नहीं आया, सिर्फ उसी वज़े से security हटाई है, कि अच्छा ये बोल रहा है, तो क्या संकेत देना चाहेंगे, अब क्या message देना चाहते है हैं, जो security हटाई गई है, इसको लेकर क्या, क्या message देना चाहता हूं, कि ये जो छोटा पन है, बदले की भवना है, revenge है, इसको खत्म करें, और properly behave करें, जो किसी भी राजा को करना चाहिए, और ये छोटे-छोटे काम है, security withdraw करने से कोई ज़रूरी नहीं कि मैं मरी जाऊंगा लेकिन इसको लोग देखेंगे, मेरे लोग, मैं भी किनी वर्गों से आता हूं, वो मेरे साथ हैं, अगर मुझे कुछ हुआ, तो इनको be fitting reply देंगे वो लोग जैसे खरी-खरी बोलते हैं, सत्यपाल मलिक साब का कहना है, कि अगर उन्हें कुछ होता है, कोई उनकी जान को खत्रा होता है, हमला होता है, तो जमेदारी सरकार की होगी, और जेट पर security cover सत्यपाल मलिक जी से वापस लिए, कि हम सब जानते हैं, कि साना अंदोलन में लगात सरकार, गवर्नर रहते हुए, मलिक साहब किन सरकार पर, काफी हमलावर रहें, सेखी मनुष ताकुर के साथ, दिल्ली में सौरब शक्ला, NGTV India